ओम नमः शिवाय, जय महाकाल। आज की जो वीडियो है वो है तरक्की की वीडियो। अगर आपका कोई दुकान है उसमें तरक्की नहीं हो पा रही, आपका घर है उसमें धन दौलत संपदा लक्ष्मी रुक नहीं पा रही है, उसमें बढ़ोतरी नहीं हो पा रही है, आज की वीडियो उसी के लिए है। पूज्य पंडित जी की कथा से मैं आपको सुन के इसको बताने की कोशिश कर रहा हूँ। सिर्फ पाँच बेलपत्री का इसमें खेल है, करके देखिएगा आपको ज़रूर फ़ायदा होगा। लेकिन समझने की बात है, इसको अच्छे तरीके से समझ लीजिए कि कैसे क्या करना है। देखिए, सबसे पहला काम हमेशा की तरह मैं कहूँगा कि वीडियो को लाइक आप नहीं करते हैं तो वीडियो लाइक ज़रूर किया करिए। और मेरी आवाज़ आप पहली बार सुन रहे हैं, अचानक से इस वीडियो पे आ गए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। करना क्या है ध्यान से सुनिए। सबसे पहले आपको लेना है पाँच बेलपत्री। कितनी बेलपत्री? पाँच बेलपत्री। कटी फिटी हुई बेलपत्री ना हो, एकदम सुंदर सुंदर बेलपत्री आपको लेनी है पाँच, ठीक है। पाँच बेलपत्री में से आपको जो चार बेलपत्री है ना, चार, ध्यान से सुनिएगा, जो चार बेलपत्री है, इस चार बेलपत्री में आपको लगानी है हल्दी, सॉरी हल्दी मैं बोल दिया, आपको लगाना है पीला चंदन। हल्दी नहीं, पीला चंदन लगाना है पूरी बेलपत्री में, ऐसा नहीं किसी एक में, आपको पूरी बेलपत्री में आपको पीला, आ, यस, पीला चंदन आपको यहाँ पर लगा देना है, ठीक है। ध्यान से सुनिएगा, पीला चंदन लगा देना है। ये कितनी बेलपत्री में लगाना है आपको? चार बेलपत्री में पीला चंदन पूरे के पूरे बेलपत्री में लगा देना है, सिर्फ चार बेलपत्री में, ठीक है। अब बचा एक बेलपत्री, ठीक है, ध्यान से सुनिएगा। अब एक जो बेलपत्री बची है उस एक बेलपत्री में आपको यहाँ पर लगाना है जो घी होती है ना गाय की, वो घी लगा देनी है, पूरे बेलपत्री में लगानी है, सिर्फ एक, ठीक है। एक बेलपत्री में आपको लगा देनी है गाय की घी। चार बेलपत्री मैंने आपको बताया, उसमें आपको पीला चंदन लगाना है और एक बेलपत्री में आपको लगाना है क्या, आपको लगाना है देसी घी, यानी कि जो गाय की घी होती है उसको लगा दीजिएगा, ठीक है। अब ध्यान से सुनिए करना क्या है। अब इन जितने भी हैं, एक दो तीन चार पाँच, ठीक है, पाँच बेलपत्री हो गई। इन पाँच बेलपत्रियों में से जो पहला वाला बेलपत्री है ये आपको लाइन से रखना है। पहला वाला आपको जो पीला चंदन आपने लगाया वो रखना है, दूसरा वाला भी आपने जो पीला चंदन लगाया वो रखना है, जो तीसरा वाला है जो घी वाला आपने लगाया है वो रखा है, वो रखना है, और जो चौथा वाला है उसमें भी आपको पीला चंदन रखना है, और पांचवा वाला है वो भी आपको पीला चंदन वाला रखना है। इसी तरीके से सीरियल वाइज आपको रख लेनी है। इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी। ध्यान से सुनिएगा करना क्या है। आपको फिर लेना है एक कटोरी, कोई सी भी कटोरी ले लीजिएगा, छोटी सी बड़ी सी कोई कटोरी ले लीजिएगा, ठीक है। इन कटोरी में ध्यान से सुनिएगा, जितने भी लोग वीडियो को देख रहे हैं, सबसे पहले लाइक अभी तक नहीं किया है किसी ने भी तो लाइक कर दीजिए। आपको क्या करना है, इसमें से पांचों बेलपत्री को सीरियल वाइज आपको रख देना है। चाहे आप इस तरीके से रख दें या फिर आपकी इच्छा हो तो आप इस तरीके से सीरियल वाइज पांचों बेलपत्री को रख देंगे। पहले पीली वाली, फिर पीली वाली, उसके बाद फिर घी वाली, फिर पीली वाली और फिर पीली वाली, ठीक है। इसको आपने सीरियल वाइज आपको रख देना है, ठीक है। चौथा काम आपको करना क्या है, विशेष ध्यान है, यहीं पर सुनिएगा।
जो आपके घर में किचन हो, चाहे आप अपने घर में कहीं पर भी उस कटोरी को रख दीजिएगा, ठीक है। कोशिश करिएगा किचन में ही रखिएगा, प्रदोष के दिन ही रखना है। कैलेंडर में देखिएगा प्रदोष का दिन कौन से दिन पड़ता है। प्रदोष के दिन आपको इस कटोरी को अपने किचन में या फिर अपने घर में, या फिर अगर आपकी दुकान की तरक्की नहीं हो रही है तो दुकान में रख दीजिएगा। और इस जो कटोरी है ना, उसके सामने आपको जलाना है एक दिया, ठीक है। घी का दिया जला दीजिएगा। जो भी आपके घर के, जो भी आपने रखा है, कटोरी रखा है ना, उस कटोरी के सामने रख दीजिएगा एक घी का दिया। ये प्रदोष के दिन सुबह में रख दीजिएगा। अब टाइम क्या है सुबह की, सुबह का टाइम आप जब भी सो करके उठते हैं, आराम से नहा धो करके स्वच्छ हो करके ये काम कर लीजिएगा। दीपक जलाइएगा लंबी बाती वाला और इस कटोरी के सामने रख दीजिएगा, ठीक है। फिर अब जो चौथा काम है वो क्या करना है, ध्यान से सुनिएगा। देखो, प्रदोष का काल काम तो आपने कर लिया कि प्रदोष के दिन वो काम करना है। अब उस जो पांचों बेलपत्री आपने लिया है ना, उस पांचों बेलपत्री को pradoshkaal में, pradoshkaal क्या होता है, मैंने एक बहुत ही छोटी सी वीडियो डेढ़ मिनट की बना रखी है, यहाँ ऊपर आ रहा होगा या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दे रखा है, वीडियो देख लेना, आपको समझ में आ जाएगा pradoshkaal होता क्या है। तो ये पांच बेलपत्री को pradoshkaal में ले जा करके आपको भोले बाबा को समर्पित कर देना है। आपके घर की जो भी समस्या होगी, चाहे वो धन से संबंधित हो, चाहे आपकी दुकान नहीं चल रही हो, व्यापार नहीं चल रहा हो, वो समस्या दूर हो जाएगी, ठीक है। कौन से दिन करना मैंने आपको बताया, प्रदोष के दिन ही करना है और ये जो बेलपत्री चढ़ानी है वो प्रदोष काल में चढ़ानी है, ठीक है। अब आपके दिमाग में होगा कितने दिन करना है। कम से कम मिनिमम की मैं बात करूं अगर, कम से कम दो प्रदोष आपको करना ही करना है, कम से कम। अगर आप पांच कर पाएँ तो, तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन कम से कम अगर आप करना चाहते हैं तो दो प्रदोष कम से कम करना ही करना है, ठीक है। इतनी छोटी सी वीडियो थी, मैंने बताने की, समझाने की आपको पूरी कोशिश की है। कुछ भी अगर आपको पूछना हो, समझ में ना आया हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वहाँ से आप समझ सकते हैं, या फिर आप नीचे comment में पूछ भी सकते हैं। वीडियो पसंद आई है तो लाइक ज़रूर किया करिए, बहुत ज़रूरत है आपके लाइक की, और चैनल को सब्सक्राइब तो ज़रूर किया करिए। कोई दिक्कत हो नीचे comment में ज़रूर पूछिएगा। ओम नमः शिवाय, जय महाकाल।